सब्सक्राइब कीजिए सेविसेर अकाडमी को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन फोर मोर अपडेट्स दोस्तों इस बार मैं फिर हरसो लास के साथ ये कहना चाहूंगा कि जो मैंने भविश्वानी की थी मुतुत फाइनेंस के बारे में वो सत्य हुआ और इसी साब से हमारे जो एकाडमी के मेंबर्स हैं इन्वेस्टर्स हैं उन्हें बहुत अच्छा खासा फाइदा भी हुआ उस खुशी के साथ मैं कुछ आगे बातों को जोडने जा रहा हूँ पहले मैं आपको मुतुत फाइनेंस का पिछला जो मैंने पार्ट वन वीडियो बनाया था उसके बारे में आपका थोड़ा सा ध्यान लाना चाहूंगा पिछला वीडियो मैंने जो बनाया था उसका उस टॉपिक का नाम था Best Stock for Long Term Investment मुतुत फाइनेंस का लगभग तीन महिने पहले मैंने ये वीडियो बनाया था 4 मार्च 2019 को और उस समय मैंने कहा था उस समय उसका प्राइस था जस्ट 530 उस समय उसका प्राइस था 530 और मैंने वहीं कहा था कि यह इस प्राइस पर लेना एक पॉइंट है जो एडवाइजेबल है मैंने 530 में लेने के लिए कहा था और मैंने फर्स उसमय टार्गेट प्राइस यह कहा था कि इसका भाव लगभग यहां तक है कि 650 तक जाएगा और देख लीजे आज यानि कल की तारीक में जैसे आप जानते ही है कि फ्राइडे के दिन इसका क्लोजिंग हुआ जस्ट इग्जैकली 641 एंड 645 60 जैस 52 विक्स हाई 645.85 लगभग कर सकता हूं से 650 के आसपास इसने टेच किया तो अब आप देख लीजे यहां खास रूप से कि पिछले तीन मेहने में इसने रेट आप रिटर्न लगभग 20 रका से भी जादा इसने रिट के तो उन्हें 20% से भी ज्यादा मुनाफ़ा हुआ है इस तीन मेहने में तो चलिए आप भी इसमें शामिल हो यह और इस बारे में जरा और भी आगे की जानकारी में आपके लिए कहना चाहूंगा पिछला वीडियो है जिसमें मैंने सारा गतिवीधियां उपलब धियां मु अब प्रश्ण यह है कि अब यहां से इसका प्राइस कहां और किस रूप में और कैसे उपर जाएगा देखिए मार्केट में अक्सर क्या होता है जो कम भाव में शेस ले चुके होते हैं वो ऐसे समय में प्रॉफिट वूग करके निकलते हैं जैसे आप समझ लिए कि 530 में जिन्हों ने भी एक मान लीजिए आप जैसे कि 100 शेर्स किसी ने भी खरीद तो निश्चित है उसे 10,000 प्लस का प्रॉफिट हुआ है यहां तो उसे सबसे वो यहां मिल यहां निकलना चाहेगा एक नॉर्मल जो शॉट टर्म इन्वेस्टर्स हैं शॉट टर्म जिनका टर्म इन्वेस्टर्स हैं वो पार्टली प्रॉफिट वुक करके होल करते हैं बाकी शेर्स और यही ज्यादा एडवाइजेबल है इस्पेशली में मूतर फाइनेंस के बारे में करना चाहूंगा कि अभी जैसे आप पिछले भाव में आपने मालो 540-550 में भी खरीदा है तो यहां आप छोटा प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं और देखते हैं अब हम पिछले तीन मेने का एक चार्ट देखते हैं लाइन चार्ट तो उससे आपको कुछ बारिकी बात मैं कहना चाहूंगा जरा आपका विसेश ध्यान हो तीन मेने पहले 27 फर्वरी 2019 को इसका भाव हुआ था लोग किया था उसने उस समय 513 का 513 रुपया 50 पैसा 27 फर्वरी के दिन उट टेच किया था उसके बाद उसने मुतत फाइनेंस के जो शेर प्राइस हैं जस्ट थोड़ा अप्ट्रेंड होकर फिर छोटा प्रॉफिट बुकिंग फिर अप्ट्रेंड हुआ और फिर एक लेवल पे चलता हुआ थोड़ा उपर फिर नीचे और इसी तरह से पिछले तीन मेने से ये कभी 15-20 रुपया उपर 15-20 के आसपास नीचे फिर फिर इसी लेवल पर ये चलता रहा और जैसे ही आप देख लीजे इसका अप्रेल में अच्छा रिजल्ट आया प्लस रहा और उस तरह से वहां से उसने प्लस करते हुए प्लस माइनस जिसे मैं हम ऐसा करता हूँ कि ये प्लस माइनस करते हुए exactly as you know very well कि कल की तारीख में 24 माई 2019 के दिन इसने टच किया 645 रुपया 52 विक्स हाई 645 रुपया 85 पैसा अब यहां से प्रॉफिट बुकिंग हुआ थोड़ा और उस तरह से मार्केट क्लोज हुआ जैसे कि आप देखी रहें कि सिंसेक्स अपनी तरव एक प्लस पॉइंट पे बुलिश ट्रेंड पर आ गया है पुरा देश का पॉजिटिव माहुल हो गया है तो सेंटीमेंट जो इन्वेस्टर्स के हैं और बड़े-बड़े ट्रेडर्स का जो है वो पॉजिटिव ट्रेंड में अब जा रहा है लेकिन आपको ये ध्यान रहे कि जैसे मंडे मार्केट ओपन होता है तो इसका भाव और सुभाव कैसे होगा चलिए आपका बिसेश ध्यान यहां हो अब जैसे आप देख रहे हैं कि 645 रुपिया इसका हाय है तो ये एक टच करेगा एक लेवर पे 649 या 50 के आसवास और वहाँ पर काफी लोग बाइंग करेंगे और ये तो आप जानते हैं कि future and option में मुतृत finance है तो कुछ लोग future and option के trading strategy के हिसाब से वहाँ पर कुछ put बाइंग करते हैं और कुछ वहाँ से call plus होता है तो अगर वहाँ पर उसका effect strong नहीं रहा तो एक level पर थोड़ा उपर लेकर जिसे 600 तिरपन के आसवास अगर वहाँ पर buying force strong नहीं हुआ तो वो फिर नीचे आ जायेगा point to be noted here और यहाँ 654 को अगर इसने break किया तो धीरे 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 यह 700 की तरफ बिलकुल पहुच जायेगा और आने वाले महिने में just up train down train करते हुए इसका target है 750 रुपे का यह 750 रुप के उपर जाने की योगता और इसकी मजबूती रूप अपने आप साफ साफ दिखाई दे रहा है क्योंकि इसके पीछे जितना buying force है और market capitalization पर आपका business ध्यान हो आपका business ध्यान हो market capitalization मैंने पिछले वीडियो में ही कहा था कि आप business रुप से अगर मेरा पिछला वीडियो बाली की से आप सुनेंगे तो उसमें मैंने कहा है कि market capitalization यह 25,000 करोर तक अगर पहुचता है तो निश्टित है यह 650 के आसपास जायेगा और वही हुआ देख लिजे उसमें इसका market capitalization पिछली बार 21,000 करोर के आसपास था 21,000 प्लस अब यह 25,712.44 करोर्स market capitalization है इस तरह से यहाँ पर अच्छा खासा इसमें बढ़ोतरी हुआ है और आप यह भी देख लिजे इसका annual return एक साल में इसने 60.68% इतना अच्छा खासा इसने return दिया हुआ है तो मैं डावे से कहूँगा कि यहाँ short term और long term दोनों के लिए मुद्थ फाइनेंस एक बहुत ही अच्छा मैं कर सकता हूँ shares है जहाँ पर आप invest कर सकते हैं और इसमें plus आप महाँ पर profit book करके निकल सकते हैं जब जब यह नीचे आए तब आप उसे लेते रहे और जब यह उपर आए जस्ट आपको एक profit booking करके निकलना है तो बस मुझे इतना ही कहना था आपके सामने सभी बात मैंने प्रस्तुत कर दिया है और खास बात यही करना चाओंगा कि हमारे service share academy में एक और बात है हम portfolio services भी provide करते हैं तो जिस किसी को अपना portfolio growth oriented बनाना है बहुत ही strong हो और आगे और future में कितना भी market bearish रूप में हो तो भी हो strong रहे ये बात अगर आप चाहते हैं तो मुझे whatsapp में message कीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद